Hello friends, Competition Community के SSC, CGL और CHSL प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं SSC, CGL और CHSL के लिए जनरल साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर 2। इसके पहले हम प्रैक्टिस सेट 1 डिस्कस किए थे जिसमें बायो के कुछ questions कवर किए थे। आगे आज हम कवर करेंगे फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण questions को। तो देखिए, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे मैच द फॉलोइंग है, इधर फिजिकल क्वांटिटीज है और दूसरा इधर यूनिट्स है, ठीक है, जिसमें कि फर्स्ट देखेंगे दूरी। दूरी का मेजरमेंट किस यूनिट से किया जाता है, क्या मोल से किया जाता है, कूलम से, प्रकाश वर्ष से या वाट घंटा से। हमको पता है प्रकाश की किरणों के द्वारा एक वर्ष में जो चली गई दूरी होती है उसे हम एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। यानी कि आप यहाँ पे 1 ईयर में जो डिस्टेंस ट्रेवल किया जा रहा है, तो डिस्टेंस के लिए आ रहा है तो इसलिए प्रकाश वर्ष ये हो गया। तो ए का 3, देखिए यहाँ पे ए का 3 है क्या, हाँ ए का 3 है, 2 है और ये, ये दोनों तो गलत ही हो गए। आगे देखते हैं पदार्थ की मात्रा, क्वांटिटी ऑफ मैटर्स क्या है, सब्सटेंस को हम देखते हैं मोल से जो है मेजरमेंट करते हैं। तो मोल क्या देखिए बी वन, बी वन, तो ये इसका A is the right answer, ये दोनों मैच है। तो आगे सी और डी भी मैच होना चाहिए। इसे विद्युत आवेश की मात्रा बहुत सिंपल है, कूलम से, और ऊर्जा को हम वाट घंटा से इस प्रकार मेजरमेंट करते हैं। क्लियर हो गया आप सभी को? क्वेश्चन इजी है बट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं क्या है दूसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सदिश राशि नहीं है, नहीं है पूछा है, which of the following is not a vector quantity. तो यहाँ पे मोमेंटम, वेलोसिटी, कोणीय वेग और द्रव्यमान दिया हुआ है। तो हमको यहाँ पे क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी जो नहीं है उसमें हम देखते हैं वेक्टर क्वांटिटी के लिए क्या शर्त होती है, उसकी दिशा मालूम होनी चाहिए और उसका परिणाम या मैग्नीट्यूड होना चाहिए, ठीक है, परिमाण होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, क्या द्रव्यमान के लिए किसी दिशा की जरूरत पड़ती है क्या, नहीं पड़ती, तो आंसर क्या यही है, ठीक है। बाकी मोमेंटम के लिए, वेलोसिटी के लिए, कोणीय वेग के लिए, एंगुलर वेलोसिटी, सब के लिए क्या है, डायरेक्ट दिशा भी जरूरत होती है और उसका मैग्नीट्यूड यानी परिणाम, परिमाण भी जरूरत होता है। क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में कौन सा एक सदिश नहीं है, ये भी सेम है, नॉट ए वेक्टर क्वांटिटी। तो देखिए अगर वि-, यहाँ पे विस्थापन दिया हुआ है तो विस्थापन के लिए दिशा की जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ पे याद रखें अगर यही दूरी दिया होता तो दूरी क्या है, एक अदिश राशि है, दूरी अदिश राशि है, जबकि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या है, सदिश राशि है, ठीक है। दूरी यानी कि आपका यहाँ पे डिस्टेंस अदिश राशि है, डिस्प्लेसमेंट यानी वो सदिश राशि है। उसी प्रकार वेलोसिटी, वेलोसिटी सदिश राशि है, लेकिन अगर चाल पूछ दिया जाए, चाल मतलब स्पीड, तो वो क्या है, अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी क्या है, एक सदिश राशि है। फोर्स, फोर्स के लिए भी क्या है, फोर्स कौन सी दिशा में लगाए है, F equal to M A हम देखते हैं।
ठीक है, तो इसके लिए भी क्या है, आपको दिशा भी जरूरत होता है और इसका मैग्नीट्यूड, ये परिमाण तो होता है, इसकी वैल्यू तो होती ही है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या देखते हैं, ये भी आपका सदिश राशि है, तो बच गया वॉल्यूम या आयतन। आयतन के लिए दिशा की कोई जरूरत नहीं होती। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया, D is the right answer. Clear हो गया। आगे बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ, बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम से, क्या फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या गुरुत्वाकर्षण के नियम से? तो याद रखना न्यूटन की गति के पहले नियम से हमको क्या मिलती है, न्यूटन की बल की, जो बल की परिभाषा मिलती है, जिसमें कि हमको पता है कि बल जो है, यहाँ के बल के बारे में न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या है कि कोई वस्तु विराम अवस्था में तो विराम अवस्था में रहेगी, कोई गतिमान है तो गतिमान ही अवस्था में रहेगी, जब तक उस पर कोई बाह्य बल जो है आरोपित ना किया जाए। तो ये है न्यूटन की गति का फर्स्ट लॉ। तो इससे क्या है, बल की परिभाषा मिलती है। लेकिन यदि दूसरा नियम कहा जाए तो F equal to M A, F equal to M A, mass into acceleration, द्रव्यमान गुणित त्वरण, तो ये क्या है, ये बल का व्यंजक देता है। तो क्वेश्चन नंबर टू से इसका व्यंजक मिलता है, वन से इसकी परिभाषा मिलती है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली इसका A is the right answer. Rocket किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो है, याद करना कि रॉकेट लॉन्चिंग जो होती है, सैटेलाइट लॉन्चिंग जो होती है, जमीन से ऊपर की ओर जाती है, तो नीचे थ्रस्ट जनरेट किया जाता है, उसमें जो ईंधन भरा होता है फ्यूल, तो जितना नीचे थ्रस्ट जनरेट करेगा उसके विपरीत ऊपर जो है वो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, न्यूटन की गति के रॉकेट का सिद्धांत जो होता है तृतीय नियम से क्या होता है, प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तो क्वेश्चन नंबर <coughs> फिफ्थ का आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, बाकी फर्स्ट सेकंड जो है मैंने आपकी अभी बताया, ये क्या है, बल परिभाषा दिया, उसके बाद ये क्या है, व्यंजक दिया। आर्किमिडीज का सिद्धांत कि पानी क्यों, पानी में सुई क्यों डूब जाती है, विशाल जहाज क्यों तैरता है, उसको आप लाइक रिप्रेजेंट करता है, उसको डिफाइन करता है। ठीक, तो यहाँ पे देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित पदार्थ की मात्रा में परिवर्तन होता है, नहीं होता भाई। पदार्थ की मात्रा घट जाता है, यस घटता है, मात्रा जो है अपरिवर्तित रहता है, यही इसका राइट आंसर है। भार में परिवर्तन होता है, नहीं होता है भाई, और दोनों में कमी होती है, नहीं, इसकी मात्रा में कमी नहीं होती, इसी से कीवर्ड से आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं, आप इक्वेटर से पोल्स की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है, इक्वेटर में क्या होता है, nine point eight, nine point eight metre per second होता है। अब यही जी का मान अगर हम ध्रुवों की ओर जाते हैं तो टेन मीटर पर सेकंड हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है, इंक्रीज हो रहा है, तो जी का मान इंक्रीज होता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि सड़कों पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, क्योंकि हम क्यों चलते हैं? चल इसलिए पाते हैं क्योंकि हमारा ये पांव है और ये नीचे जमीन है, तो जमीन पर जब हम यहाँ पे न्यूनतम फ्रिक्शन करेंगे, सबसे कम घर्षण होगा, तो हम फिसल जाएंगे। हम फिसलते क्यों हैं? जहां पे घर्षण जो होता है बहुत कम होता है, ऐसे ऐसा कोई सरफेस जो तैलीय हो, यानी कि थोड़ा सा ऑयली टाइप का हो, ज्यादा चिकना हो, तो वहां पे हम फिसलते हैं, तो वहां फ्रिक्शन कम होता है, घर्षण कम होता है। तो उसी जगह पर हम बर्फ पर चलना क्यों कठिन है? तो यहाँ पे देखिए, बर्फ सड़क से सख्त होती है नहीं, सड़क, अ, सड़क बर्फ से सख्त होती है, इसको हम उससे रिलेट नहीं कर सकते। जब हम पैर से धक्का देते हैं तो कोई प्रतिक्रिया बल नहीं देती, ऐसा भी नहीं है, देता है, कुछ तो देता है, भले फ्रिक्शन कम हो तो भी देता है। सड़क में, अ, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। यस, ये जो डी आंसर है घर्षण से सीधा रिलेट करेंगे, तो इसका आंसर क्या हो गया? डी हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। बर्फ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है, क्यों? ऑप्शन आर, पानी अल्कोहल की अपेक्षा पारदर्शी है, बर्फ पानी के जमने से बनती है, बर्फ ठोस है जबकि अल्कोहल द्रव है, या फिर हम देखते हैं बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है। देखो, जब भी डूबने और तैरने वाला कोई भी क्वेश्चन आए, सीधा सीधा उसका संबंध उसके डेंसिटी या घनत्व से होता है। तो यहाँ पे जैसे इस क्वेश्चन को समझेंगे और बहुत जगह अप्लाई भी कर सकते हैं। घनत्व यानी कि डेंसिटी इक्वल टू द्रव्यमान बटे क्या होता है, आयतन होता है। द्रव्यमान बटे आयतन, मास अपॉन उसका वॉल्यूम होता है। तो यहाँ पे याद रखना कि कम घनत्व वाली वस्तु अधिक घनत्व वाली वस्तु पर तैरती है, ठीक है। जिसका डेंसिटी कम है वो तैरेगी, जिस पर उस, उस मीडियम पर जिसका डेंसिटी ज्यादा है। तो यहाँ पे देखिए तीन चीजें दी हुई है, बर्फ, पानी और अल्कोहल। तो अगर हम देखेंगे तीनों का डेंसिटी, ठीक है, क्यूबिक घन सेंटीमीटर में अगर लिया जाए तो इसमें बर्फ का क्या होता है, 0.917 है, पानी का 1 जो है यहाँ क्यूबिक घन सेंटीमीटर है, और यहाँ पे अल्कोहल का 0.89 से 0.789 है। तो मैंने क्या कहा, कम घनत्व किसका है, यहाँ पे बर्फ का है, है ना, और यहाँ पे अल्कोहल का है। तो जब इसको इन दोनों को कंपेयर करोगे तो बर्फ और पानी को, तो बर्फ पानी में तैर रही है, तो बर्फ पानी में क्यों तैरेगी, क्योंकि इसका डेंसिटी इससे कम है। तो आप समझ में आया, कम घनत्व वाली वस्तु अधिक घनत्व वाली वस्तु पर, अधिक घनत्व वाले मीडियम पर क्या करेगी, तैरेगी, ठीक है, तैरती है। तो हम क्या समझे कि बर्फ का डेंसिटी कम है और पानी का ज्यादा, इसलिए वो तैर लिया, ठीक। अब उसके आगे देखो अल्कोहल में डूब जाती है। अब फिर से, अ, ब-, बर्फ का उसमें देखो किसका कम है, तो यहाँ पे देखेंगे अल्कोहल का डेंसिटी कम है, क्योंकि यहाँ पे ये 0.917 और 0.789 है। तो इस केस में क्या करेंगे आप, सेम वही चीज अप्लाई, अप्लाई करेंगे। तो ये क्या होगा, कम घनत्व तो नहीं है, ये तो ज्यादा घनत्व हो गया अल्कोहल की तुलना में, तो इसलिए बर्फ जो है डूब जाएगी।
क्योंकि यहाँ पे इसका डेंसिटी ज्यादा है अल्कोहल से। तो ऑप्शन देखते हैं, बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है, ठीक है, तो यही इसका आंसर है डी। क्लियर हो गया आप सभी को। आगे बढ़े तो आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर, अ, 10 को, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा है। 4 डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, याद रखना। बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं? तो ये भी सेम चीजें हैं। तैरेगी कब? जिसका डेंसिटी कम होगा, और किस पर? जिस मीडियम पर। तो यहाँ पे देखेंगे इसका सीधा भी आंसर क्या है, इसके घनत्व से सीधा सीधा रिलेट करेंगे डेंसिटी से, ठीक है। ये किसी भी तैरने वाली चीजों के लिए अप्लाई होता है, याद रखेंगे। इसके बाद देखते हैं, जब बैरोमीटर में का पारा अचानक गिर जाए तो क्या गर्म मौसम, सर्द मौसम, आंधी आने की तो संभावना या शुष्क मौसम, ड्राई सीजन क्या होता है? तो याद रखना, अचानक से गिर गया मतलब सीधा सीधा थंडर स्टॉर्म आने का ये संकेत होता है। तो option C is the right answer. साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब एटमॉस्फेरिक प्रेशर से क्या इसका संबंध होता है, ये पूछा है। क्या वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, कम होता है, वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है, वायुमंडलीय दाब का आधा होता है। याद रखना, वायुमंडलीय दाब जो हम दबाव महसूस करते हैं वो है, और जब बुलबुले के अंदर होता है तो बुलबुले के अंदर वायुमंडलीय दाब यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर से भी और अधिक प्रेशर होता है। तो option A is the right answer. Next question, question number 14, Prakash voltaic cell में प्र-, के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करते, करने से निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, फोटोवोल्टिक सेल। तो यहाँ पे क्या है, light energy converts into electric energy. तो यहाँ पे सीधा सीधा देखेंगे प्रकाशीय ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, उसमें ऊर्जा या यांत्रिक ऊर्जा। फोटोवोल्टिक सेल है, ठीक है, तो प्रकाश ऊर्जा को हम इसे वोल्टिक ऊर्जा में यानी कि सीधा सीधा इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं। B is the right answer. जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है उसमें क्रीम किस कारण से बनती है? मैंने बताया था सेशन के दौरान जब फिजिक्स का पढ़ रहे थे कि जो एक फोर्स होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इससे क्या वॉशिंग मशीन भी काम करता है, और इसी प्रिंसिपल पर आप देखते हैं दूध से जो क्रीम निकालते हैं, ठीक है, दूध से जो मक्खन निकालना, क्रीम निकालना, ये इसी प्रोसेस से चलता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस, ठीक है, ये याद होगा, ठीक है, इस प्रकार बाहर निकलना, ठीक है, ये चीजें याद रखेंगे, सॉरी ये इस टाइप का, ठीक है। तो यहाँ पे सब चीजें जो है बाहर निकलती हैं, सेंट्रीफ्यूगल अपकेंद्रीय बल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? पृथ्वी के निकट है, सूर्य से प्रकाश प्राप्त करता है, पृथ्वी की परिक्रमा करता है, या इन गैस, इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उसके माध्य, आ, वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है। तो याद रखेंगे यही है पलायन वेग, इसका जो है ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो है, पलायन वेग जो होता है, आ, यहाँ पे देखते हैं उसके माध्यम आर एम एस कहते हैं, रूट मीन स्क्वायर या रूट मीन स्क्वायर का जो आरएमएस कहते हैं, यही उसका जो है मूल कारण है कि पलायन वेग जो होता है उसके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है, ठीक है। इसी कारण जो है चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जेट क्वेश्चन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जेट सर, जेट इंजन हमने देखा था कि जेट इंजन जो है एक रैखिक संवेग संरक्षण मीडियम जो है उसके नियम पर काम करता है। संवेग संरक्षण का नियम जो है हमको न्यूटन के थर्ड लॉ के समय हम इसे पढ़े थे, तो यही इसका सही आंसर है। ऊर्जा और द्रव्यमान, रैखिक संवेग, कोणीय संवेग, जो बाकी ऑप्शन है वो गलत है, है ना। लीनियर मोमेंटम जो है यहाँ पे जो रूल है उसी पे काम करता है। किसी तुल्यकालिक उपग्रह की कक्षा की जो है की ऊंचाई, ठीक है, पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है, ठीक है, 36,000 किलोमीटर की फिक्स हाइट पर जो होती है, यहाँ पे याद रखना जितना भी होता है आपका सैटेलाइट जो होती है, जो भू तुल्यकालिक उपग्रह की जो है ऊंचाई होती है 36 किलोमीटर, ठीक है। ये बातें क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि तेल की एक छोटी बूंद पर पानी पर फैल जाती है क्योंकि small drop of oil spread on a water because तेल की श्यानता अधिक होती है, तेल की श्यानता, जल की श्यानता अधिक होती है, तेल का पृष्ठ तनाव अधिक होता है या जल का पृष्ठ तनाव होता है। पृष्ठ तनाव जानते हैं, जैसे कि ये मान लो पानी की बूंद है, तो पानी की बूंद क्या करती है, अपने कम से कम जो है अपने आप को सिकुड़ के रखने का प्रयास करती है। तो जो टेंशन उसके सरफेस पे क्रिएट होता है, ठीक है, तो वो है उसका सरफेस टेंशन या पृष्ठ तनाव। तो यहाँ पे क्या होता है कि किसको कहा जा रहा है, तेल की बूंद। तो तेल की बूंद भी क्या है, उसका पृष्ठ तनाव ज्यादा होगा तो आप कम से कम जगह घेरने की कोशिश करेगी, तो इसका तेल का पृष्ठ तनाव अधिक होता है। सी सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। साबुन को जल में घोलने पर क्या होता है, साबुन को जब भी जल में घोलेंगे तो पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, ठीक है, या घट जाता है। ये सीधा सीधा आपको चेक करना है कि बढ़ेगा या घटेगा। तो देखिए जब भी होता है कि मान लो एक नॉर्मल जो है जैसे साबुन का बुलबुला है और एक नॉर्मल बुलबुला आता है, तो हम क्या देखते हैं दोनों में कुछ ना कुछ इसका पृष्ठ तनाव होता है। जैसे ही हम साबुन को जल में घोलते हैं तब इसका पृष्ठ तनाव घट जाता है, याद रखेंगे पृष्ठ तनाव घट जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty. Question number twenty के बाद 21, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरते रहता है, किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्टार्टिंग के क्वेश्चन में देखिए थी जैसे पास्कल ये भी दाब पर है, आर्किमिडीज सिद्धांत ये इसी प्रिंसिपल को बताता है कि लोहे का एक टुकड़ा पानी में डूब जाता है लेकिन विशाल जो है जहाज जो है क्यों नहीं डूबता, क्योंकि आर्किमिडीज सिद्धांत से इसे हम क्या है एक्सप्लेन करते हैं। वो सेशन ऑलरेडी अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप जाके इसे जरूर देख लेंगे, मैंने वहां एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठों पर न चिपकने का कारण क्या है, आसंजक बल का एडहेसिव फोर्स का जो है वहां पे का अभाव होने पर पानी की बूंदों का जो है ना चिपकने का कारण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प-, अंडा मृदु जल में डूब जाता है किंतु जल के सांद्र घोल में तैरता है। बताइए, अभी हमें बताया था कि अंडा घोल से नमक का अवशोषण करता है, फैल जाता है, एल्बुमिन वगैरह जो होता है घुल जाता है, अंडा हल्का हो जाता है, नमक के घोल का घनत्व अंडे के घनत्व से अधिक होता है। तो यहाँ पे पूछा क्या है, अंडा मृदु जल में डूब जाता है लेकिन नमक के सांद्रता में जो है वो क्या है, तैरता है। तो अंडा यहाँ पे हो गया, इसका कोई डेंसिटी है। अब ये कब तैरेगा, जब क्या देखेंगे इधर का, इधर का जो है क्या, मान लो जैसे नमक का घोल, तो नमक का घोल यहाँ पे है, इसका जो है सांद्रता ज्यादा होगा तभी तो क्या है कम सांद्र वाला चीज यहाँ पे इस पर तैरेगा। मैंने कहा जिसकी जो है डेंसिटी कम होगी, अधिक डेंसिटी वो तैरेगी। तो क्यों तैर रहा है, तो सीधा सीधा आप याद रख-, रखें कि नमक के घोल का घनत्व अंडे के घनत्व से अधिक होता है, तो नमक के घोल का घनत्व जो है अंडे के घोल से अधिक होगा, तो यही क्या है, सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि कौन सा तापमान सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों मापक्रमों में एक समान है। तो यहाँ पे याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 40 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, 40 डिग्री सेल्सियस क्या होता है, यहाँ पे हम देखेंगे जहाँ पे फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों मापक्रमों में दोनों का मान समान होता है। ठीक है, माइनस फोर्टी। उसके बाद देखिए ऊष्मा के संचरण की विधि है, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, तीनों ही चीजें हैं उपरोक्त सभी। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि बोलोमीटर मापन की एक युक्ति है, दाब की, पौधों की वृद्धि की, ऊष्मीय विकिरण की या वायु की गति की। तो याद रखना ऊष्मीय विकिरण की जो है एक मापन की विधि है बोलोमीटर। न्यूटन का शीतलन नियम तभी लागू होता है जब तापमान बहुत ही कम हो, तो उनमें जो है अंतर बहुत ज्यादा ना हो, यानी कि उसमें बहुत कम अंतर हो, तो उस केस में यहाँ पे यूज किया जाता है। सिंपल सा याद रखना, एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन था। ऊर्ध्वपातज है, ऊर्ध्वपातज अब सबलाइम किसे कहते हैं, सब्लिमेशन जानते हैं। जैसे कोई ठोस है, ठोस को गर्म करने पर यह क्या बनेगा, द्रव बनेगा, द्रव को गर्म करने पर यह गैस बनेगा। तो एक ऐसा मेथड भी है, इसमें ठोस को गर्म करते हैं ठोस से सीधा गैस में कन्वर्ट हो जाती है। तो आपको याद होगा कि जो कर्पूर होते हैं जो जलाते हैं वो जो होता है, ये इसका आंसर है। दूसरा जो डामर गोली या नेप्थलीन की गोलियां जिसे हम कहते हैं वो क्या है, ये जो कपड़े वगैरह में जो है उसका बदबू वगैरह ना आए इसलिए रखा जाता है, यूरिनल वगैरह में यूज किया जाता है, तो ये क्या नेप्थलीन भी है। तो ए और बी दोनों आंसर मिल गया, तो सी भी होना चाहिए। तो अमोनियम क्लोराइड भी सेम आंसर है, सब सबलाइम में ऊर्ध्वपातन पातज है, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर है। पहाड़ों पर निम्नलिखित में से निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है पानी। इन जनरली पानी 100 डिग्री पर उबलता है, तो इसका क्या है, इसका बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। लेकिन पहाड़ों पर क्या होता है कि 100 डिग्री से कम में भी ये उबल जाता है, ठीक है। इसलिए क्या देखते हैं कि पहाड़ों पर दाल नहीं गलती, ठीक है। उसका संबंध एटमॉस्फेरिक प्रेशर से भी होता है, लेकिन याद रखेंगे वो समय से पहले ही उबल जाता है, याद रखेंगे। तो ये क्या है, 100 डिग्री से कम पर उबल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या काम होता है। तापमान को कम करने में, हिमा-, हिमायन ताप को बढ़ाने में, एक समान तापमान बनाए रखने में, गलनांक को घटाने में। किसी भी फ्रिज में थर्मोस्टेट का काम ये होता है उसका जो टेम्परेचर सब तरफ जो है समान बना के रखे, तो ये मेंटेनिंग ए यूनिफॉर्म टेम्परेचर। ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती क्या, अनुप्रस्थ तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग है, अप्र, अ, जो है अप्रगामी तरंग है, विद्युत चुंबकीय तरंग है। क्या है इसका आंसर? तो याद रखना यांत्रिक तरंग और अयांत्रिक तरंग दो चीजें होती हैं। तो ध्वनि क्या है, एक यांत्रिक तरंग है, मैकेनिकल वेव है, जिसके लाइक एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मीडियम की जरूरत पड़ती है। और अनुचुंब, अ, जो है विद्युत चुंबकीय तरंग, जिसे हम क्या कहते हैं अयांत्रिक तरंग होते हैं, उसके लिए किसी प्रकार की कोई मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे इसे देखिए कि यहाँ पे हमको समझना है कि ये क्या है। विद्युत चुंबकीय तरंग को मैंने क्या कहा, अयांत्रिक तरंग कहा, नॉन मैकेनिकल वेव कहा, अयांत्रिक तरंग कहा, ठीक है। और यहाँ पे याद रखेंगे जो प्रकाश है, लाइट है, लाइट क्या है, सूर्य से पृथ्वी में आती है, उस बीच में क्या है, निर्वात है, वैक्यूम है, इसके बावजूद वो पृथ्वी में आ जाती है। तो यहाँ पे क्या है, ये नॉन मैकेनिकल वेव है। कौन है, अयांत्रिक तरंग है। कौन, प्रकाश। लेकिन ध्वनि क्या है, ये क्या है, एक यांत्रिक तरंग है, ठीक है। तो यांत्रिक तरंग है, इसे याद रखेंगे। और दिए हुए ऑप्शन में अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, अप्रगामी, अ, में यहाँ पे अनुदैर्ध्य लॉन्गिट्यूडनल वेव भी है। तो याद रखेंगे ये ध्वनि तरंग जो है एक यांत्रिक तरंग है और अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, पराश्रव्य ध्वनियों में से, अ, ध्वनि तरंगे जिनकी आवृत्ति क्या है। देखो सामान्यतः हमके सुनने की क्षमता कितनी है, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक हम सुन सकते हैं। जब 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा हो तो क्या है, अल्ट्रासोनिक या पराश्रव्य होता है, ठीक है। और यहाँ पे इससे कम हो तो अवश्रव्य, अवश्रव्य या फिर इंफ्रासोनिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, पराश्रव्य तरंगों में ध्वनि तरंगे जिनकी आवृत्ति कितनी है, 20 हर्ट्ज और 1000 हर्ट्ज के बीच में नहीं, 1000 से 20,000 के बीच नहीं, 20 किलो हर्ट्ज से अधिक है, तो 20 किलो हर्ट्ज से वही हम किलो हर्ट्ज में उसे कन्वर्ट कर सकते हैं 20,000 हर्ट्ज को, ठीक है। तो 20 यहाँ पे 3 होगा, 10 का घात 3 होगा, तो 20 गुणी 10 का घात 3 किलो हर्ट्ज हम लिख सकते हैं इस प्रकार, ठीक है। ये किलो के लिए अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, वो ten, ten to the power three ही है। तो यहाँ पे क्या उससे अधिक होगा तो यही उसका आंसर है, तो C is the right answer. प्रतिध्वनि या इको का कारण क्या है, ठीक है। तो इको जो है ई सी एच ओ इको, ठीक है, तो उसका कारण क्या है? ध्वनि का परावर्तन, अपवर्तन, ध्वनि का अवशोषण या चाल। हम जब आवाज, तेज आवाज करते तो अपनी आवाज फिर से सुनाई देती है, सामने से रिफ्लेक्ट होके आती है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे कि ये क्यों होती है, क्योंकि ध्वनि का यहाँ पे रिफ्लेक्शन होता है, परावर्तन होता है। क्लियर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सोनार अधिकांश प्रयोग में लाया जाता है अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, डॉक्टरों द्वारा, इंजीनियर द्वारा, नौचालकों द्वारा। तो नेविगेटर्स के द्वारा। पहले तो सोनार का फुल फॉर्म आप लिख लें, sonar S O N A R R, और एक होता है राडार। तो सोनार तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, तो वो सोनार है जो नौचालकों के द्वारा जो गहरे समुद्र में क्या करते हैं, कुछ चीजें ढूंढ रहे हैं या उनसे कांटेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, सोनार रेस का प्रयोग करते हैं, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। लेकिन राडार का पूछा जाता है तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। तो जब टेरेस्ट्रियल पार्ट में, स्थलीय क्षेत्रों में, वायु में कोई चीज जैसे कि राडार जो लगाए जाते हैं, जैसे भारत पाकिस्तान, भारत चाइना के बीच में वहां पे राडार एक्टिव है कि उधर से कुछ भी आती है उनको पता चल जाता है एयर में। लेकिन पानी के केस में सब सेम चीजें क्या यूज करेंगे, सोनार। तो sound navigation and ranging and radio detection and ranging, ठीक है, ये बातें क्लियर हो गई। तो डी इसका राइट आंसर है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? ठीक है, न्यूटन के द्वारा, हाइगेंस के द्वारा, प्लांक्स के द्वारा या फैराडे के द्वारा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। हाइगेंस का जो है तरंग सिद्धांत है, प्रकाश जो है उसकी डुअल नेचर होता है, कभी वह तरंग की भांति काम करता है, वेव की भांति काम करता है, कभी वो कण की भांति करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्पस्कुलर थ्योरी हो गया, वेव थ्योरी हो गया, अलग अलग जो है न्यूटन ने कार्पस्कुलर थ्योरी दिया, कणिका सिद्धांत दिया था, और तरंग सिद्धांत किसने दिया था, यहाँ पे हाइगेंस ने दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखें इसका आंसर क्या है, बी है, ठीक। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद देखते हैं प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था, रोमर ने ज्ञात किया था, याद रखेंगे। इसका वेग होता है तीन गुणित दस का घात आठ मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो ये होता है उसका वेग। सूर्य का प्रकाश हमारे पास कितने समय पहुंचता है, आठ मिनट, दो मिनट, छह मिनट और चार मिनट, क्या है? देखो एक्चुअल में इसका आंसर क्या है, आठ मी-, आठ मिनट और सोलह दशमलव छह सेकंड इसका सही आंसर है। तो दिए हुए ऑप्शंस में क्या है, ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, कोशिश करिए इसे भी बनाने का कि सूर्य ग्रहण तब होता है जब, याद रखना एस एम और ई, ठीक है। तो यहाँ पे सूर्य ग्रहण पूछा, ये सन, मून और अर्थ। तो क्या होता है कि सूर्य का अपना प्रकाश होता है, बीच में रुकावट कौन आ जाता है, मून, और यहाँ पे हम हैं पृथ्वी पर। तो हमको क्यों दिखता है सूर्य पे क्लॉटिंग क्यों दिखता है, काला धब्बा क्यों दिखता है, क्योंकि बीच में जो है प्रकाश को कौन रोक देता है, मून रोक देता है। तो देखो है ना। सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो, पृथ्वी बीच में हो, सूर्य बीच में हो, चंद्रमा, सूर्य चंद्रमा पृथ्वी एक ही रेखा में हो तथा बृहस्पति उस रेखा में हो। तो ये तो खैर गलत है, ये भी गलत है, पृथ्वी गलत है, मून ये जो है चंद्रमा बीच में हो, तो ये इसका आंसर है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आकाश नीला दिखाई देता है, तो नीला दिखाई का कारण सीधा सीधा कौन ज्यादा स्कैटर हो रहा है, कौन ज्यादा, तो नीला दिखने का, नीला का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, इसीलिए इसका आंसर है। बड़ा सिंपल है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं टोटल एंगल रिफ्लेक्शन जो होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो होता है वो क्यों होता है, उसके लिए दो महत्वपूर्ण शर्त मैंने बताया था। पहला क्या है, डेंसर से रे, रेयर की, रेयर की ओर जाना चाहिए, सघन से विरल की ओर जाना चाहिए, और दूसरा आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होगा। ठीक है, इसका आंसर भी है, ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमको पता है कि ये दो महत्वपूर्ण शर्तें हैं, तभी टोटल इंटरनल, इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्योदय तथा सूर्य, अ, सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल होने का कारण क्या है? प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परिवर्तन और परावर्तन या प्रकाश का परिक्षेपण। ठीक है, तो ये भी स्कैटरिंग से ही सीधा सीधा संबंध है, प्रकाश का प्रकीर्णन से इसका सीधा आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंद्रधनुष में किस रंग का वि-, अ, विक्षेपण है? प्लीज करेक्ट कर लें इसे, विक्षेपण। ठीक है, विक्षेपण अधिक होता है, बैंगनी, पीला, लाल या नीला। ठीक है, किसका ज्यादा विक्षेपण होता है? तो याद रखना वॉयलेट का ज्यादा यहाँ पे डिस्पर्शन होगा, उसका विक्षेपण होगा। ठीक है, यहाँ पे ज्यादा याद रखेंगे विक्षेपण होगा। ठीक है, तो उस केस में हम देखते क्या है कि दो टाइप के जो है यहाँ पे रेनबो बनता है, एक होता है प्राइमरी रेनबो, ठीक है, रेनबो, और दूसरा होता है सेकेंडरी रेनबो, द्वितीयक इंद्रधनुष। तो रेनबो इस टाइप का होता है। ठीक है, तो इस टाइप का जब यहाँ पे देखते हैं जो सबसे आउटर में रेड हो तो क्या होता है, प्राथमिक होता है, लेकिन यही जो है आउटर में क्या होगा, आप देखते हैं वॉयलेट हो तो उस केस में क्या है, ये सेकेंडरी होगा। तो यहाँ पे याद रखना प्राइमरी रेनबो जो होता है ज्यादा कलरफुल और ज्यादा क्लियर दिखता है, जबकि ये ब्लर दिखता है सेकेंडरी रेनबो, क्योंकि उसके आउटर में क्या होता है आपका देखेंगे वो वॉयलेट होता है, तो इसका प्रकीर्णन भी या जो विक्षेपण जो होता है डिस्पर्शन भी ज्यादा होता है। ठीक है, वो ब्लर दिखता है। ठीक, समझ में आ गया आप लोगों को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो देखते हैं कि डाईऑप्टर किसकी इकाई है, लेंस की क्षमता की, लेंस की फोकस दूरी की, लेंस की तीव्रता की, ध्वनि की तीव्रता की। तो लेंस की क्षमता की जो है उसकी जो है, अ, डायऑप्टर से हम मेजरमेंट करते हैं, याद रखेंगे इसका रा-, राइट आंसर है। जब प्रकाश के लाल, हरा और नीला मतलब तीनों प्राथमिक रंग हैं, ये तीनों प्राथमिक रंग को समान अनुपात में मिलाते हैं तो क्या मिलता है, तो आपको पता होगा, ये वाला थ्योरी भी मैंने बताया था। तो यहाँ पे देखेंगे जी, आर और बी, ठीक है, तो जब यहाँ पे सब का आपस में रिलेशन होता है, ठीक है, सब का आपस में रिलेशन होता है, तीन प्राथमिक कलर को जब मिलाएंगे तो उसमें क्या मिलता है, मैजेंटा, सफेद, काला या श्याम। तो याद रखना व्हाइट मिलता है, क्योंकि तीनों बेसिक कलर है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि सो सफरिंग फ्रॉम द, ठीक है, फोरसाइटनेस नहीं है, ये दूरदृष्टि दोष है। तो इसमें क्या है ऑप्शन जो देखते हैं कि दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं देती, निकट की वस्तुएं दिखाई देती हैं, ठीक है, और वस्तुएं तिरछी दिखाई देती हैं, उल्टी दिखाई देती हैं। तो निकट दृष्टि दोष को मायोपिया, दूर दृष्टि दोष को जो है हाइपरमेट्रोपिया, और उसके बाद देखते हैं प्रेस बायोपिया और एक एस्टिग्मेटिज्म, चार प्रकार का जो है दृष्टि दोष होता है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष और यहाँ पे देखते हैं अबिंदुकता या एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा क्या देते हैं, दूर दृष्टि दोष में क्या है, दूर की वस्तुएं दिखाई देती हैं, निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती। तो याद रखना बी इसका राइट आंसर है। जो लिखा होगा, जो दृष्टि दोष लिखा होगा वही चीज दिखेगा। तो दूर की वस्तुएं जो है, दूर दृष्टि दोष है तो हाइपरमेट्रोपिया है, तो दूर की वस्तुएं दिखाई जो है देती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ये तो गलत हो गया। तो क्या नहीं दिखाई देती, निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो याद रखना चार जो मैं डिसीज का नाम बता दे रहा हूं, जब भी यहाँ पे निकट वर्ड यूज किया जाएगा, निकट वर्ड यूज किया जाएगा, दूर दृष्टि दोष किया जाएगा, है ना। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे तीसरा मैंने कहा आ, जो है यहाँ पे जरा दृष्टि दोष, और चौथा जो है यहाँ पे अबिंदुकता या हम कहते हैं एस्टिग्मेटिज्म, ठीक है। यहाँ पे ये चारों डिसीज का नाम समझ जाएं। निकट दृष्टि दोष में कौन सा लेंस यूज किया जाता है, अवतल, है ना, कनकेव। और दूसरा दूरदृष्टि दोष में क्या उत्तल लेंस यूज किया जाता है, कन्वेक्स। जरा दृष्टि दोष में यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे बाईफोकल यूज किया जाता है, बाईफोकल, ठीक है, बाईफोकल यूज किया जाता है। और तीसरा में देखते हैं सिलेंड्रिकल यूज किया जाता है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष में क्या है, निकट की वस्तुएं दिखाई देती हैं, दूर की नहीं दिखाई देती। दूर दृष्टि दोष में दूर की दिखाई देती हैं, पास की दिखाई नहीं देती। जरा दृष्टि दोष में देखते हैं हम यहाँ पे कि बाईफोकल होता है, ना ना निकट की दिखाई देती है ना दूर की दिखाई देती है। आम अबिंदुकता में यहाँ पे देखते हैं ना हॉरिजॉन्टल दिखता है ना वर्टिकल दिखता है। तो यहाँ पे क्या है, हम देखते हैं सिलेंड्रिकल टाइप का लेंस यूज किया जाता है, ठीक है। ये बातें आपको याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोत्तम विद्युत चालक है। बहुत इजी क्वेश्चन, सिल्वर जो है सबसे उसकी कंडक्टिविटी ज्यादा होती है, फिर उसका एल, का जो है कॉपर का होता है, फिर एल्यूमिनियम का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होना चाहिए? इनफाइनाइट होता है और इसे क्या है, हमेशा परिपथ में किसमें रखा जाता है, समानांतर या पैरेलल में जोड़ा जाता है, समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, याद रखना।
ये क्या है आपका आदर्श वोल्ट मीटर है, ठीक है। और अभी अमीटर का कह दिया जाता तो वो जीरो हो जाता, ठीक है। आदर्श अमीटर का जो है उसका प्रतिरोध कितना होता है, जीरो होता। आदर्श वोल्ट मीटर का जो है उसका प्रतिरोध जो है अनंत होता है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49 को कि विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु से बनी होती है जिसका प्रतिरोध कम हो, गलनांक कम हो, विद्युत घनत्व कम हो, चालकत्व कम हो। जिसका प्रतिरोध कम हो या इसका जिसका गलनांक कम हो, ताकि जो परिपथ है आसानी से टूट जाए, ताकि हम यहाँ पे जो सुरक्षा, जैसे यहाँ पे फ्यूज लगा हुआ है तो आसानी से ट्यूब फ्यूज होने पर क्या हो जाता है, गलनांक गल जाता है, तो ये परिपथ जो है डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो इधर क्या सुरक्षा मिल जाती है। क्योंकि ज्यादा वोल्टेज का सप्लाई हो जाता है तो कई बार बहुत सारी चीजें जो हैं वो नष्ट हो जाती है। तो जो प्रयुक्त फ्यूज तार किसका बना होता है, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे टिन और निकिल की, लेड और लोहे की, निकिल और लेड की, या टिन और लेड की, ठीक है। तो याद रखना पीबी और यहाँ पे एसएन, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे वो किससे मिलके बना होता है, फ्यूज तार उसी का है। शुष्क सेल जो है क्या है, शुष्क सेल है प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तृतीयक सेल है, चतुर्थक सेल। तो ड्राई सेल जो होता है याद रखना वी एल डी डी से, voltaic cell, Leclanche cell, dry cell और यहाँ पे डेनियल सेल। मैं हमने रिपीट करता हूँ, voltaic cell, Leclanche cell, dry cell और यहाँ पे डेनियल सेल। तो ऐसे सेल क्या होते हैं, ये प्राइमरी सेल है, प्राथमिक सेल है। तो यहाँ पे ड्राई सेल है तो इसका आंसर ये है ए। अब यहाँ पे क्या याद रखेंगे, प्राइमरी सेल वो सेल होता है जो उसको एक बार यूज करने पर दोबारा चार्ज नहीं कर सकते, वो प्राइमरी सेल होता है। और यहाँ पे क्या द्वितीयक सेल जो होता है वो क्या है, एक बार यूज करने पर दोबारा चार्ज करके फिर से यूज कर सकते हैं। तो सीसा संचायक सेल जो है वो सेकेंडरी है, ठीक है। ये बातें देखते हैं। इसके बाद जो देखते हैं स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं किससे, इस्पात, लोहे, तांबे या एल्यूमिनियम से। तो इस्पात से बनाया जाता है स्थायी चुंबक, याद रखना। किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति, मैग्नेटिक पावर जो होती है वो सबसे ज्यादा कहाँ पे होती है, बीच में होती है, मध्य में होती है, चुंबकीय अक्ष पर होती है, सभी जगह समान होती है, दोनों किनारों पर ज्यादा होती है, याद रखेंगे। तो इस प्रकार आज के सेशन में हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखा। नेक्स्ट सेशन में कुछ और क्वेश्चन लेके साथ मैं फिर से हाजिर होऊंगा। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.